Indore से कभी कोई प्रसिद्ध अभिनेता नहीं निकले। लोगों का अपना अपना मानना है। कुछ बोलते हैं कि पार्शियलिटी है बॉलीवुड इंडस्ट्री में, यहाँ के लोगों को नहीं चुनते हैं, लेकिन मेरा अपना मानना है। एक ये उदाहरण है कि किस कारण से Indore में अभिनेता नहीं चुने जाते हैं। हमारे पेलाद भैया, नाम उनका प्रहलाद भैया, लेकिन Indore में तो उनको पेलाद भैया, तो पेलाद भैया का चयन हुआ। बड़े अच्छे अभिनेता माने जाते थे Indore लेवल पर, गोमटगिरी से लेकर बाणगंगा तक और कलेक्ट्रेट से लेकर छिपा बाखल तक, उनकी जोड़ का कोई भी नहीं था। तब उनको था बम्बई जाने का हमेशा चस्का है, आधे Indore को बम्बई जाने का चस्का रहता है। तो उनका चयन हुआ। बॉम्बे लेवल पे टीवी सीरियल नहीं था, ramayan एक Madhya Pradesh लेवल पे बन रहा था। तो बहुत तैयारी की, बहुत तैयारी की। उन्होंने उनसे बोला था कि इंदौरी स्टाइल में मत बोलना, प्रोनाउंसिएशन वगैरह एकदम शुद्ध होना चाहिए, ram का रोल कर रहे हो। तो ऐसा हुआ। पिताजी, मैं आपकी आज्ञाओं को शिरोधार्य करता हूँ और आपकी इच्छानुसार 14 वर्ष के लिए वनवास को प्रस्थान करूंगा, किंतु मेरी आपसे दो विनती हैं। पहली यह कि आप माता कैकेयी पर कदापि क्रोधित ना हों, और दूसरी ये कि वाइफ को जंगल ले जाऊं मेरे साथ और साथ में लक्ष्मण को ले जाऊं, या तीनों में से कोई भी एक भाई चलेगा। तो क्या रहेगा कि मैं वहाँ जाऊँगा ना जंगल तो हेल्प हो जाएगी, कुछ भी करना कोपारना, केले सब्जी वब्जी जो करनी है, साग भाजी का इंतजाम, तो वो दो जने रहेंगे तो एक से अच्छा दो, तो उससे हेल्प हो जाएगी। और मेरी इच्छा है कि लक्ष्मण रहेगा तो अच्छा रहेगा, क्योंकि क्या है, लक्ष्मण का जैसे आप तो जानते ही हो, उसका नेचर थोड़ा ऐसा है, मतलब कि है ना, मतलब कि ऐसा तड़क भड़क गरम है, गरम स्वभाव का है, तो जंगल में ऐसी बहुत ज़रूरत पड़ सकती है, ऐसा मेरा मानना है। अब आप, मैं तो जैसा आप बोलोगे वैसा करूँगा, ये मैंने आपको प्रस्ताव रख दिया है।